इस्टुडेंट्स अब हम जो आपसेट फ्रॉम लांग का डेरिवेशन देखे थे लेयाउट करने की जो प्रोसेस थी तो उसमें जो जो डेटा हमें चाहिए जितने भी डेटा चाहिए उसको निकालने के लिए निमेर्कल आता है तो चलिए हम देखते हैं पहले हमारे पास ए दिया हुआ है क्या रेडियस आफ कर दिया हुआ है पेग इंटर्वल दे दिया है 10 मिटर यदि नहीं देता तो हम अपने से 5 मिटर 10 मिटर 15 मिटर ठीक है टाइम के हिसाब से क्या है अभी आगे थोड़ा बताएंगे तो क्लियर हो जाएगा ठीक है डिफलेक्शन एंगल दि अब हमें ले आउट करने के लिए जो जो डेटा चुहिए वह निकालना है और ऐसे कोश्चन आता है वह नाम नहीं देगा कितने अपसेट के लिए कितना क्या निकालीए सीधा बोल देगा कि आप जितने भी डेटा जरूरत हो निकालीए तो हमारे पास कोश्चन दिया और हमारा जो ओस्जीरो है मि摘ार्ट रिक्स होता है ठीक है हम इसके पहले भी देख चुके है कि भी डाट रही होगा सबसे पहले हमने एक अपना जो पिछले वीडियो में हमने क्या बना तो एक रिलेशन क्या प्यारइब किया था उसका क्या ऐधा फार्मुला सामने O0 equal to OX equal to O0 minus X square upon 2R ठीक है यह हमें relation हमें मिला था तो हमें सबसे पहले क्या निकालना है कि O0 निकालना है ठीक है O0 कैसे निकलेगा चलिए O0 क्या है हमारा mid-ordinate है यहाँ पर हम दिखा चुके है तो mid-ordinate निकालने का हम formula पहले देखे थे mid-ordinate O0 निकालने का क्या formula था R1 minus cos delta by 2 यहाँ पर यह value रखेंगे तो आएगा कितना 13.40 meter ठीक है यह हमारी यह O0 की value है इसके बाद हर 10 meter पर हमें निकालना है कहने का मतलब यह है कि हम यहाँ से center से जो है 10 meter इधर जाएंगे left side में या तो फिर right side में ठीक है 10 meter हम left side में जाएंगे तो हमें यह value distance कितनी मिलेगी O3 की value से हम बोल रहे है ठीक है यह दिखरा होगा आपको ध्यान से देखेंगे तो O10 लिखा हुआ है ठीक है pencil से लिखा है या फिर यहाँ भी हमने O10 लिखा हुआ है ठीक है तो जो है हमारा कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर जब हम layout करेंगे ठीक है O0 हमें मालूम है हर 10 meter पर हम इधर की जाएंगे या तो फिर इधर की और जाएंगे ठीक है तो हर 10 meter पर इधर 10 meter गए तो हमें यह वारी distance कितनी चाहिए यह निकालना है 10 meter पर करें यहां से हम 20 meter गए ठीक है या तो फिर यहीं से जयाँगे तो 10 meter ठीक है लेकिन हमें formula में निकालना पड़ेगा तो 20-30 रप पके निकालना पड़ेगा ठीक है तो हम यहांसे 20 míटर आगे जाएंगे यहांसे 20 मीटर आगे जाएंगे तो हमें फिर ये curve layout करने के लिए हमें ये वाली distance कितीनी चाहिए जिसको हम नाम क्या दिया है वो 20 ठीक है दिख रहा है ये पहले आपको समझना बहुत जरूरी है ठीक है तो पहले आप ये समझ लीजिए ये देखिए यहां पर हमारा है यह जीरो यहां से 10 मिटर गए तो हमें यह 10 वाली जो value है वो हम निकालेंगे पहले फिर यहां से 20 मिटर आगे चल करके हमें यह कितना दूर है यहां से यह कितना दूर है ठीक है यह निकालना है उसके बाद 30 मिटर पे निकालना है फिर 40 मिटर पे निकालना है फिर 50 पे नहीं निकालेंगे क्योंकि अभी आपको हम हम बताते हैं देखिए इधर देखिएगा हमारा जो है हम जब यह long court है यह लांग कॉर्ड की वैलु हम जब निकाल रहे हैं ठीक है यह वाली टीवान और टीटू की वैलु कितनी आ रहे हैं देखिए 2R sin 2d2 होता है ल की वैलु है 100 हम यहां से स्टार्ट करेंगे तो टोटल हंड्रेड है यहीं नहीं हुआ लांकाड का मतलब तो हम यहां से 50 मिटर तक इधर जाएंगे तो हमारा यहां पर क्या है 50 मिटर इधर जाएंगे तो हमें तो यहीं ठीक है तो चलिए अब हम अपने कल्कुलेशन की तरफ आते हैं तो अब यहां पर देखिए हमने मीड और्डिनेट की वैलू निकालना है इस फार्मूले से निकालेंगे तो हमारा आएगा 13.40 जिसके हम बात कर चुके हैं भी ठीक है इसके बाद जो है हमें ओ टेन निकालना है ठीक है अब क्या है हमारा ओ टेन क्या है यह वैलू दिख रहा होगा आपको यहां से यह तेन यहां से दस मीटर तो हम अपने से पेग मना लिये हैं कि हम यहां से दस मीटर के बाद हमें यह वारे डिस्टेंस चाहिए तो दस मीटर उधर जाने के लिए हमारा फार्मूला क्य हमें डारेक्ट यहां पर 100 रेडियास हमारा दिया हुआ है तो टू आर यानि 200 कर दिये हैं इसकी वैलू आई 12.90 इसका मतलब यह हुआ कि हम जब लेयाउट करेंगे इस कर्व का तो सेंटर जो हमारा मीड और्डिनेट का सेंटर है ठीक है हमारा यह जो है मीड और्डिनेट यहां से जो है हम इधर 10 मीटर जाएंगे तो हमें यह वाला पॉइंट करव पर पाने के लिए हमें कितना जाना पड़ेगा 12.90 ठीक है तो अब जो है हमारा फिर अब कितना 20 मीटर के लिए निकालेंगे तो O20 जहांपर X था वहाँ पर 20 रखेंगे तो O20 13.40 वही फार्मुला जहांपर X की वालू 10 की वहाँ पर 20 रख देंगे तो 20 स्कौईर अपन 200 तो 11.40 आगया उसके बाद 30 के लिए निकालेंगे वही फार्मूला है 13.40-30 का स्क्वाइर अपाउन में 200 तो 8.90 आ गया फिर 40 पे निकालेंगे तो हमारा 5.40 आएगा अब हमारा 50 पे हम निकाल रहे हैं तो हमारा 1. कुछ-कुछ आ रहा है तो जो भी आ रहा है हमें उसको ध्यान नहीं देना है क्यों अब ऐसा क्यों आ रहा है हमारा यहां पर 0 आना चाहिए ना जैसे हम यहां पर बात कर रहते हैं कि यहां से 50 जा रहे हैं तो 50 पर जाएंगे तो हमें T1 पर पहुँच जाना चाहिए तो जो हमारा 50 की वैलू है वह 0 होनी चाहिए जबकि हमारी पॉइंक आ रही है तो यह ऐसे हो रहो है क्योंकि जो हमエxp esions लिए bastards इंच्यैट एक्सप्रेशण नहीं है यह ठीक है न यह हमारा जो था इक्सप्रेशन तो हमारा यह क्या हम लेकर के एक मीटर ज्यादा माइने नहीं रखता है ठीक है तो हमारा इतनी वैलू यह हो गई यह नुमेरिकल बहुत ही सिंपल नुमेरिकल है और यह बहुत ही चांस है इसका एक्जाम में आने का अभी अब एक लगभग दो वीडियो और बनेंगे इस चैप्टर से एक में होगा रेंक क्यों आपनोगो